Good morning students, welcome to my channel Mitra education hub. So previous video में हमने जो डिस्कस किया था वो हमने देखा था blood groups के बारे में, ठीक है, और साथ ही साथ हमने जो है आर एच फैक्टर के बारे में वहाँ पे डिस्कस किया था। तो जिन भी बच्चों ने जो है प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है, आपको प्रीवियस वीडियो जो है ऑलरेडी प्रोवाइड करवाया हुआ है ग्रुप में, तो आप पहले वो वीडियो को एक बार देख लीजिए। तो आज के सेशन के अंदर हम डिस्कस क्या करने वाले हैं, erythroblastosis foetalis, ठीक है, और साथ ही साथ हम जो डिस्कस करेंगे वो करेंगे एग्लूटिनेशन के बारे में, ठीक है। प्रीवियस वीडियो में कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से क्या है कि ये टॉपिक कंप्लीट आपका नहीं हो पाया था, जस्ट मैंने स्टार्ट ही किया था, तो आपको प्रीवियस वीडियो में से ओनली आर एच फैक्टर तक का ही कंप्लीट टॉपिक जो है वो देखना है। तो इस आज के वीडियो में हम erythroblastosis foetalis और एग्लूटिनेशन के बारे में जो है डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके चैप्टर का जो है ये टॉपिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Board exam point of view से आपके एग्जाम में जो है बार बार पूछा जाता है, तो आपको जो है इसको अच्छे तरीके से समझना है। देखिए सबसे पहले हमें ना एग्लूटिनेशन को समझ लेते हैं कि एग्लूटिनेशन बेसिकली होता क्या है। देखिए मैंने आर एच फैक्टर के बारे में आपको बताया था, क्या बताया था कि आर एच फैक्टर जो होता है वो आपका टू टाइप का होता है, एक होता है आपका आर एच पॉजिटिव और एक होता है आपका आर एच नेगेटिव, ठीक है। आर एच पॉजिटिव जो होता है ना, आर एच पॉजिटिव के पास क्या होता है, आपके पास आर एच एंटीजन प्रेजेंट होता है, ठीक है। इसके पास एंटीजन प्रेजेंट है, एंटीजन प्रेजेंट ए पी, और इसके पास एंटीजन क्या होगा, एब्सेंट होगा, ठीक है। तो मैंने इसको एब्सेंट से दिखा दिया। अब देखिए बेसिकली है क्या कि यदि आपके पास एक पर्सन दिया हुआ है जो कि है आर एच पॉजिटिव, ठीक है, तो आर एच पॉजिटिव होगा तो उसके पास एंटीजन क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। सपोज कीजिए इसके पास ये इसका आर बी सी है और इसके पास एंटीजन यहाँ पे डॉट लगे हुए हैं, ठीक है, तो इसके पास एंटीजन प्रेजेंट है और ये है आपका आर एच नेगेटिव पर्सन, ठीक है। आर एच नेगेटिव के पास किसी भी तरीके का कोई एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, तो मैं इसके आर बी सी के ऊपर किसी भी तरह का कोई डॉट जो है वो यहाँ पर नहीं लगा रहा हूँ, ठीक है। समझ में आ रहा है सब बच्चों को। अब देखिए बेसिकली होता क्या है, जब आर एच पॉजिटिव का जो ब्लड होता है ना वो आर एच नेगेटिव में क्या कर दिया जाता है, ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो बेसिकली क्या होगा, जैसे ही ये ब्लड इसमें ट्रांसफ़र होगा तो क्या होगा, देखिए ये आपका इसके अंदर जो है चला जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होगा, ये वाले डॉट्स आ जाएंगे और इसके पास भी डॉट्स आ जाएंगे। अब देखिए क्या होगा, उसी टाइम पे आपकी जो है एंटीबॉडी का डेवलपमेंट होगा और वो एंटीबॉडी क्या करेगी आपकी, वो एंटीबॉडी आर एच एंटीजन को क्या करेगी, किल करेगी, ठीक है। अब देखिए एंटीबॉडी आर एच एंटीजन को किल करेगी तो ये जो एंटीजन इसके सरफेस पर बने हुए हैं, जो आरबीसी है, आरबीसी के सरफेस पर जो एंटीजन आपके बने हुए हैं उनको क्या कर देगी, किल कर देगी। तो आपके यहाँ से एंटीजन क्या हो जाएंगे, हट जाएंगे। तो हम इसको दोबारा डायग्राम को ड्रॉ करते हैं कि आपके पास इस तरीके से ये बॉक्स है, इसके अंदर आपके क्या है, कुछ तो आपके आर एच एंटीजन्स वाले हैं और कुछ आपके पास जो है आर एच नेगेटिव वाले हैं, ठीक है। तो ये जैसे ही आपकी एंटीबॉडी आ गई तो ये क्या हो गए, किल हो गए, और किल होने के बाद क्या होगा, आपकी ये जो आर बी सीज है ना ये एक साथ कलेक्ट होने लग जाएंगी, ठीक है। आपकी आर बी सीज क्या होने लग जाएंगी, एक साथ में कलेक्ट होने लग जाएंगी, ठीक है। और एक साथ में कलेक्ट होने के बाद क्या करेंगी, एक बंच बना लेंगी, ठीक है, एक बहुत बड़ा बंच बना लेंगी।
और उसी को हम क्या बोलते हैं, एग्लूटिनेशन बोलते हैं। और बंच को हम क्या बोल सकते हैं, वो क्लम्प्स बना लेगी, ठीक है। और ये क्लम्प्स क्या करेंगे, एक साथ इकट्ठे हो जाएंगे, ठीक है। और उससे क्या होएगा, आरबीसीज आपकी डिस्ट्रॉय होने लग जाएंगी, ठीक है। और आरबीसीज डिस्ट्रॉय होंगी, वो आपका जो क्लम्प बना उसी को हमने क्या बोल दिया यहाँ पर, एग्लूटिनेशन बोल दिया। क्या बोल दोगे आप उसको, एग्लूटिनेशन बोल दोगे। समझ आ गया सब बच्चों को? तो यही प्रोसेस एग्लूटिनेशन का हमारा कहलाता है, ठीक है। एग्लूटिनेशन का प्रोसेस हमारा क्या है, यही प्रोसेस। देखिए यहाँ पे आपको लिखा भी हुआ है। अब इससे क्या होगा, अब क्या होगा कि आपकी जो स्प्लीन होती है ना, स्प्लीन में क्या होगा, ये सारी की सारी जो आरबीसीज है वो तो आपकी डेड हो गई, ठीक है। आरबीसीज के डेड होने की वजह से ये क्या होंगी, सारी की सारी स्प्लीन के अंदर चली जाएंगी और वहाँ पर क्या होंगी, इकट्ठी होंगी। तो इससे स्प्लीन पर क्या होगा, लोड पड़ेगा और स्प्लीन आपका प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पाएगा, ठीक है। और ये सारा स्प्लीन जो है वो क्या करेगा, लीवर के पास इनको सेंड करेगा, ठीक है। जो भी आपकी ये डेड आरबीसीज है ना, उनको क्या करेगा, लीवर के पास सेंड करेगा, तो आपका लीवर भी प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करेगा। और साथ ही साथ जितनी डेड आरबीसीज की अमाउंट बढ़ती जाएगी ना, तो एक बिलीरुबिन नाम का एक सब्सटेंस जो है वो आपका प्रोड्यूस होगा। किसका किसका प्रोडक्शन हो जाएगा, बिलीरुबिन का, ठीक है। ये बहुत ही हार्मफुल सब्सटेंस होता है हमारी बॉडी के लिए, ठीक है। तो पेपर के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब एग्लूटिनेशन का प्रोसेस किया जाता है तो उस टाइम पर कौन सा सब्सटेंस आपकी बॉडी में आपका बनता है, तो आप उसका क्या आंसर करेंगे, बिलीरुबिन, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपका लीवर के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा और लीवर का काम क्या होता है आपका, अमोनिया को किस में कन्वर्ट करना, यूरिया में कन्वर्ट करना, ठीक है। तो ये भी अपना प्रॉपर वर्क नहीं कर पाएगा, तो किडनी में क्या होगा, अमोनिया जो है सर्कुलेट होगी, ठीक है। तो इस वजह से क्या होगा, आपकी डेथ भी हो सकती है, ठीक है। डेथ कॉजिंग हो सकता है ये, ठीक है, क्योंकि आपके जो वाइटल ऑर्गन्स है ना वो आपके प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर पाएंगे बॉडी के, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं एग्लूटिनेशन। अब देखिए एग्लूटिनेशन का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, उसको हम क्या बोलते हैं, इरिथ्रोब्लास्टोसिस फोइटेल्स, ठीक है। इरिथ्रोब्लास्टोसिस फोइटेल्स हमारा जो होता है वो एग्लूटिनेशन का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। देखिए समझिए ये प्रोसेस होता क्या है। बेसिकली इस प्रोसेस के अंदर यदि एक प्रेग्नेंट लेडी है, ठीक है, और वो प्रेग्नेंट लेडी कैसी है, आर एच नेगेटिव है, ठीक है, कैसी है वो, आर एच नेगेटिव है, लेकिन जो उसका फीटस है, ठीक है, फीटस जो है उसका, फीटस क्या है आपका, आर एच पॉजिटिव है, ठीक है। फीटस क्या ऐसा है आपका, आर एच पॉजिटिव है। तो बेसिकली होता क्या है, जब फर्स्ट प्रेगनेंसी होगी ना तो आर एच पॉजिटिव जो फीटस है उसका ब्लड जो है ना वो आर एच नेगेटिव मदर के साथ में कभी भी कांटेक्ट में नहीं आता, ठीक है। लेकिन जब डिलीवरी का टाइम आएगा, ठीक है, डिलीवरी के टाइम पे क्या होगा, ये फीटस का जो ब्लड होगा वो आर एच नेगेटिव के ब्लड के साथ में क्या होगा, कॉन्टैक्ट में आएगा, ठीक है। और कॉन्टैक्ट में आने की वजह से उस टाइम पे क्या होगा, डिलीवरी तो नॉर्मली हो जाएगी, नो प्रॉब्लम, लेकिन जैसे ही कांटेक्ट में आया तो आपको मैंने अभी बताया कि आर एच पॉजिटिव के अगेंस्ट में क्या होगा आपका, एंटी आर एच एंटीबॉडी आपकी क्रिएट होगी। क्या क्रिएट होगी, एंटी आर एच एंटीबॉडी, ठीक है। अब देखिए आर एच पॉजिटिव के अगेंस्ट में एंटी आर एच, क्योंकि इसके पास आर एच एंटीजन है, मैंने बताया ना आर एच पॉजिटिव के क्या पास क्या है, आर एच एंटीजन होता है, तो इसके अगेंस्ट में एक एंटीबॉडी क्रिएट होगी और वो एंटीबॉडी क्या करेगी, आर एच पॉजिटिव पर अपना इफेक्ट डालेगी, ठीक है। आर एच पॉजिटिव को क्या करेगी, किल करेगी, ठीक है। अगर इस अगर, और ये दोनों क्या हो जाएंगे, एक साथ में कंबाइन होंगे, ये एंटीजन को तो किल कर देगी, तो अब जो आर बी सीज हैं वो क्या होने लगेंगी, एक साथ इकट्ठी होने लगेंगी, ठीक है, और कोगुलेशन होने लगेगा।
ठीक है, वही एग्लूटिनेशन का प्रोसेस होने लगेगा। तो उससे क्या होगा कि मदर के, मदर की जो सेकंड प्रेगनेंसी होगी, ठीक है, सेकंड प्रेगनेंसी उस टाइम पे क्या होगा, जो भी आपका, जो भी फीटस होगा ना, ठीक है, वो क्या हो सकता है, डेथ हो सकती है उसकी। तो देखो यहाँ पर यही चीज़ आपको बताई हुई है, तो फीटस की डेथ होना यहाँ पर बहुत ही, ठीक है, प्रोसेस हो सकता है इसका। क्यों? क्योंकि जब सेकंड वाली डिलीवरी होगी, ठीक है, सेकंड वाली डिलीवरी के टाइम पे ये पूरा प्रोसेस आपका होगा। देखो एक बार डायग्राम देख लो, जो फर्स्ट प्रेगनेंसी है उसमें आपका आर एच पॉजिटिव है ये, ठीक है, मदर आपकी आर एच नेगेटिव है और ये आपका आर एच पॉजिटिव आपका फीटस दिखाया हुआ है, ठीक है। अब देखिए फर्स्ट की प्रेगनेंसी हो, फर्स्ट की जो डिलीवरी है वो हो गई। अब जो आपकी प्रेगनेंसी है सेकंड वाली, तो सेकंड वाली प्रेगनेंसी में क्या होगा, आपकी मदर की बॉडी ने anti R H antibodies already बना ली है, ठीक है। अब बॉडी के अंदर एंटी आर एच एंटीबॉडी क्या है, प्रेजेंट है। अब अगर सेकेंड वाला बेबी भी यदि आर एच पॉजिटिव हुआ तो आर एच पॉजिटिव के अगेंस्ट में ये एंटीबॉडी क्या करेगी, काम करेगी। और ये एंटीबॉडी कौन सी होती है, ये एंटीबॉडी होती है आई जी जी टाइप की, ठीक है। और आपको मैंने बताया था कि आई जी जी जो आपकी एंटीबॉडी होती है वो क्या होती है, प्लेसेंटा को क्रॉस कर जाती है, ठीक है। प्लेसेंटा को क्या कर जाती है, क्रॉस क्रॉस कर जाती है। और जब प्लेसेंटा को क्रॉस कर जाएगी तो क्या करेगी, ये उस आर एच एंटीजन को, आर एच एंटीजन के साथ में क्या होगी, कंबाइन हो जाएगी। तो आर एच एंटीजन के साथ, आर एच एंटीजन को क्या कर देगी, किल कर देगी। आर एच एंटीजन किल हो गया तो आर बी सीज क्या होने लग जाएंगी, कलेक्ट होने लग जाएंगी, ठीक है। अब देखिए तो ये सेकेंड प्रेगनेंसी में जो भी बेबी होगा, ठीक है, वो या तो या तो उसकी डेथ हो जाएगी, और यदि वो बच भी जाएगा ना, ठीक है, तो उसको क्या होगा, उसको जो है बहुत सारी डिजीज़ लग सकती हैं, ठीक है, लाइक एज हेपेटाइटिस हो जाएगा, ठीक है, पीलिया हो सकता है, जॉन्डिस हो सकता है। तो इन बीमारियों से वो क्या रहेगा, अफेक्टेड रहेगा। समझ आ गया। अब देखिए इससे बचने के क्या-क्या प्रोसेस हो सकते हैं। तो देखो बचने के लिए क्या करना होता है, जैसे ही फर्स्ट डिलीवरी हो जाती है ना मदर की, ठीक है, लेडी की फर्स्ट डिलीवरी यदि हो जाती है तो फर्स्ट डिलीवरी के जस्ट बाद क्या करना होता है, लेडी को जो है रोगम के इंजेक्शन दिए जाते हैं। देखो यहाँ पे बताया हुआ है रोगम के इंजेक्शन। ये क्या करते हैं, ये आपके एंटी आर एच एंटीबॉडी की तरह ही जो क्या करेंगे आपके वर्क करेंगे, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, उस आई जी जी जो आपकी एंटीबॉडी है ना उसको क्या करना, उस, उसके लिए ही काम करेंगे। तो हम क्या बोल सकते हैं, ये एक तरह के anti I G G antibody mother को जो है वो दी जाती है, ठीक है। तो वो क्या करेगी, आपकी आई जी जी जो है ना उसको क्या कर देगी, रोक देगी बनना, ठीक है, क्योंकि यदि बॉडी के अंदर वो बनना बंद हो जाएगी तो नेक्स्ट यदि प्रेगनेंसी होगी तो उसमें भी बेबी के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ट्वेंटी फोर, फर्स्ट डिलीवरी के ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर क्या करना होता है, रोगम के इंजेक्शन, ये एक तरह का वैक्सीनेशन ही है, ठीक है। ये जो रोगम के इंजेक्शन है ना, ये एक तरह का वैक्सीनेशन है, और we can say that it is a type of antibody, ठीक है। तो रोगम के इंजेक्शन देना जरूरी है, या फिर हमको क्या करना होगा, और ये सेकेंड हमारा बचने का क्या केस हो सकता है कि यदि सेकेंड प्रेगनेंसी के बाद यदि बेबी जो हुआ है, ठीक है, उसका जो पूरा का पूरा ब्लड है उसको क्या कर दिया जाए, ट्रांसफ्यूज़ कर दिया जाए, ठीक है, ब्लड का क्या कर दिया जाए, ट्रांसफ्यूज़न कर दिया जाए by the process of transfusion, ठीक है। तो ये था हमारा इरिथ्रोब्लास्टोसिस फोइटेल का टॉपिक, इसको मैंने अलग से ही आपको वीडियो बनाना ज़्यादा सही समझा, ठीक है, जिससे कि आपको कम्प्लीटली समझ में आ जाए। तो I hope कि आप सभी को ये टॉपिक क्लियर होगा। जिस भी बच्चे को कोई दिक्कत आती है ना, कोई भी दिक्कत आती है तो आप वीडियो को जो है बैक करके देखिए, ठीक है, एक बार देख लीजिए, दो बार, तीन बार देख लीजिए वीडियो को, तो आपको वो चीज़ श्योरली जो है इसमें सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। किसी बच्चे को यदि लगता है कि पीडीएफ में थोड़ा ब्लर आ रहा है, ठीक है, जब आप वीडियो को चलाते हो ब्लर आ रहा है, तो ऊपर सेटिंग का ऑप्शन होता है, सेटिंग में जाकर आप जो है क्वालिटी को इंप्रूव कर सकते हैं, 360 पे कर लीजिए, 240 पे कर लीजिए, ठीक है, ठीक है। तो इसके ऊपर यदि आप सेट कर लेंगे ना तो आपको बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा। कई बार नेट की प्रॉब्लम की वजह से ये चीज़ें जो है नहीं हो पाती हैं क्लियर, ठीक है। और पीडीएफ मैंने ऑलरेडी इसका प्रोवाइड करवा दिया है, ठीक है, आप लोग प्रॉपर तरीके से वीडियो को देख लीजिए और चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को जो है ये जो टॉपिक है, ये जो वीडियो है वो शेयर कर दीजिए, जिससे कि जिनको रिक्वायरमेंट है उनको भी इसका बेनिफिट मिल सके। Okay, thank you so much, bye bye, take care.